हेलो कैडेट्स, बहुत एकदम फास्ट स्पीड में मैं एरिया, पैरामीटर और वॉल्यूम के आपको फॉर्मूले रिवाइज करने वाला हूं। अगले दो मिनट ध्यान से सुनना। एरिया, पेरीमीटर और वॉल्यूम होता क्या है? पेरीमीटर मतलब कोने कोने की लेंथ। अब जैसे ये सर्कल है तो सर्कल की ये कोने कोने की कितनी लंबाई है, इसकी ये लंबाई प्लस ये लंबाई प्लस ये लंबाई प्लस ये लंबाई, बॉर्डर, बॉर्डर की जो लेंथ होती है उसको क्या बोलते हैं? पेरीमीटर, कोने कोने की लेंथ। एरिया दो डायमेंशन में, टू डायमेंशन में सिर्फ, अगर किसी एक प्लेन में कोई चीज आ जाए तो टू डायमेंशनल में कितनी जगह है लिखने की, जैसे आपका बोर्ड लिखने की जगह है तो टू डायमेंशनल में कितनी जगह है, ये कौन बताता है? एरिया। और थ्री डायमेंशन में, थ्री डायमेंशन मतलब यह जैसे आपकी पानी की बोतल हो गई तो इस पानी की बोतल में कितना आ सकता है, लेंथ भी, विड्थ भी और हाइट भी। जब तीन डायमेंशन में, मतलब एक प्लेन में कोई चीज ना हो, थ्री डी ऑब्जेक्ट हो, थ्री डी ऑब्जेक्ट सुने हो ना, तो थ्री डी ऑब्जेक्ट में कोई चीज कितना आ सकता है, कितना पानी आ सकता है, कितना पेट्रोल आ सकता है, कितनी हवा आ सकती है। आप जिस रूम में हो वो रूम भी एक क्या है, थ्री डी ऑब्जेक्ट है, तो थ्री डी ऑब्जेक्ट में कितनी हवा आ सकती है कौन बताता है? वॉल्यूम। तो फटाक से मैं आपको फॉर्मुलेज रिवाइज करा रहा हूं। पेरीमीटर, अगर एक सर्कल है जिसका रेडियस है आर, तो इसका पेरीमीटर होता है टू पाई आर, और पाई की वैल्यू होती है ट्वेंटी टू बाई सेवन, पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन, याद रहेगा। एक अगर रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ एल और विड्थ बी, तो लेंथ एल प्लस एल, दो एल और दो बी, तो क्या हो जाएगा two times L plus B. ये पेरीमीटर हो गया किसका, रेक्टेंगल का। अगर एक स्क्वायर है, अगर एक स्क्वायर है तो लेंथ ए और विड्थ भी, आ, मतलब लेंथ भी ए और विड्थ भी ए, तो इसका पूरा टोटल लेंथ कितना हो जाएगा, ए ए ए चार बार, तो फोर ए। क्लियर? पेरीमीटर के तीनों फॉर्मूले याद रखना। नेक्स्ट एरिया, ये कितनी जगह है बीच में, टू डायमेंशनल स्पेस कितना है लिखने का। तो अगर एक सर्कल है विथ रेडियस आर तो इसका एरिया होगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अगर एक रेक्टेंगल है लेंथ इंटू विड्थ, तो इसका एरिया हो जाएगा लेंथ इंटू विड्थ। अगर लेंथ है एल, विड्थ है बी, ये लंबाई एल, ये लंबाई बी, तो एल इंटू बी करोगे तो ये पूरा एरिया आ जाएगा। और यहां पर भी ए इंटू ए करोगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। तो इन तीनों के एरिया आपको याद होने चाहिए। एक बार एग्जाम में जाने से पहले एक बार इसको जल्द जल्दी से देख लेना, इसलिए एकदम छोटा और एकदम you know short में आपको फटाफट बता रहा हूं एक बार। वॉल्यूम, कितना चीज आ सकता है, कितना लीटर या कितना मीटर क्यूब में कोई चीज आ सकता है किसी के अंदर, थ्री डायमेंशनल स्पेस। तो अगर एक क्यूब है, इस टाइप का क्यूब, ये देखो, ये क्यूब देख पा रहे हो, ये देखो ऐसा पूरा थ्री डी ऑब्जेक्ट है पूरा का पूरा। तो ये थ्री डी ऑब्जेक्ट में तीन चीजें हैं, एक लेंथ, एक विड्थ और एक हाइट। अब तीन चीज आ गई, तो अगर लेंथ, विड्थ, हाइट तीनों सेम है तो इसको बोलते हैं क्यूब। क्या बोलते हैं? Cube, we call it a cube. तो क्यूब का अगर लेंथ भी है, विड्थ भी है, हाइट भी है, तो इसका वॉल्यूम होता है A into A into A, A cube, okay. और अगर इनकी लेंथ, विड्थ, हाइट बराबर ना हो, जैसे आपका रूम, आपके रूम में लेंथ, विड्थ और हाइट बराबर है क्या? नहीं, जरूरी नहीं है कि बराबर हो, तो उसको क्या बोलते हैं? क्यूबॉइड। तो क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है length into width into height. Length into width, width तो एरिया होता था, अब उसको और किससे मल्टीप्लाई कर दिया? हाइट। तो length into width into height क्या हो गया? वॉल्यूम।
क्लियर है? तो एरिया के सारे फॉर्मूले, पेरीमीटर के सारे फॉर्मूले और वॉल्यूम के जो एकदम इंपॉर्टेंट है आपके AISSEE exam के हिसाब से, वो फटाक से रिवाइज करा दिया हूं। एक लास्ट चीज बस ध्यान रखना, डायगोनल, जैसे अगर कोई भी रेक्टेंगल है या स्क्वायर है तो अपोजिट एंड को जो लाइन ज्वाइन करती है इसको क्या बोलते हैं? डायगोनल। तो अगर स्क्वायर में एक साइड ए है और ये भी ए, तो जो जो डायगोनल आता है वो आता है रूट टू ए। बस इतना एक बार फटाक से रिवाइज कर लेना और एग्जाम देना। तो 16 17 चैप्टर भी रिवाइज हो गया। कल के मैराथन में मैंने आपको क्लास चैप्टर नंबर वन से लेके 14 तक पूरा रिवाइज करा दिया था और लास्ट वाले चैप्टर का मेजरमेंट का तो मैंने पूरा वीडियो अपलोड कर दिया है और जो 16 17 में खाली फॉर्मूले बचे थे उनका रिवीजन ये रहा। क्लियर? चलो तो ऑल the best everyone, अच्छे से एग्जाम देना, टेंशन फ्री होकर एग्जाम देना, ठीक है। Wish you all the best, bye bye, take care.